सो हे गाइस आज की रीडिंग में हम बात करने वाले हैं कि what's going on in your life जो आपकी करंट सिचुएशन है, आपका फ्यूचर है प्लस आप जो भी चीज़ों को मैनिफेस्ट कर रहे हैं उसके रिलेटेड आज आपको गाइडेंस मिलने वाला है। तो you know just ask your question कोई भी एरिया हो आपकी लाइफ का लव लाइफ हो फाइनेंसेस हो करियर हो, ठीक है हेल्थ हो, जो भी हो, आपको सिंपली अपनी करंट सिचुएशन के बारे में यूनिवर्स को क्वेश्चन करना है। जो भी गाइडेंस होगा ना, वो एक डिवाइन गाइडेंस माना जाएगा एंड ये आपको बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा इफ़ आप इस चीज़ को अगर इम्प्लीमेंट करें तो ठीक है? Although this will be a general reading sometimes वो आपको रिजनेट ना करे so just you know take it as a guidance but it will be very helpful तो देखते हैं कि आज आपको क्या गाइडेंस मिलता है। Just ask your question and you know just जो करंट एनर्जी है उससे you know connect करने की ट्राई करिए यूनिवर्स या एंजल से कनेक्ट करने की ट्राई करिए, ठीक है? And just focus on the current energy in cards की एनर्जी से कनेक्ट करने की ट्राई करिए एंड डीप ब्रीथिंग कर सकते हो आप थोड़े टाइम के लिए, दूसरा कुछ भी मत सोचो, ठीक है? जस्ट फोकस एंड देखते हैं कि क्या आपको आज मैसेज मिलता है यहाँ पे, ठीक है? पहला कार्ड आया है नाइन ऑफ़ एयर ठीक है? Okay let's see what is the second card okay दूसरा कार्ड है अवेकनिंग गुड तीसरा है five of earth let's arrange it card यहाँ पे पॉपअप होके आ गया है। ये है four of air queen of earth four of earth okay okay guys चलिए थोड़ा अरेंज कर लेते हैं पहले इन कार्ड्स को। देखिए फ़र्स्ट कार्ड यहाँ पे आया है नाइन ऑफ़ एयर गाइस आपके अंदर इस वक्त बहुत ज़्यादा डर है, जिसकी वजह से आप खुद ही वर्स्ट चीज़ों को एक्सपेक्ट कर रहे हो, क्योंकि आपको डर लग रहा है कि वो चीज़ मैनिफेस्ट होगी और वो चीज़ आपके डर की वजह से मैनिफेस्ट एक्चुअली हो रही है, ठीक है? So just you know don't worry because आप you know अपनी चिंताओं को अलाउ कर रहे हो सिचुएशंस को और ज़्यादा ख़राब करने के लिए। और कहीं ना कहीं सिचुएशन इसीलिए you know create हुए because of your deep rooted fears and worries so guys आपको ये चीज़ नहीं करनी है। बहुत टाइम से आप लोगों ने you know ठीक से नींद भी नहीं की। यहाँ पे स्लीप you know स्लीपलेस नाइट्स को भी यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है और आपको आपके थॉट्स के ऊपर बिल्कुल you know दूसरी बार रीफोकस करना है, ठीक है। रीफोकस योर थॉट्स गाइस, आपको बहुत ज़रूरत है इस वक्त इस चीज़ को you know change करने की। आप इस वक्त यही चीज़ कर रहे हो, सो क्लियरली यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप बहुत ज़्यादा वरीड हो, बहुत ज़्यादा डरे हुए हो, वो भी विदाउट एनी रीज़न, ठीक है। इवन आपके पास कोई रीज़न भी हो ना, still you have to have faith and patience, ठीक है, तो ही आप चीज़ों को you know पा सकेंगे और अपनी जो भी नेगेटिविटी है उसको you know आप रिमूव कर पाएंगे। सेकंड कार्ड यहाँ पे अवेकनिंग का दिखा रहा है, a temporary pause for reflection and insight, an awakening where you see things in a whole new light, embrace your own, uh, uniqueness, charitable actions. Awakening तो होनी ही है यहाँ पे, तो एक टाइम आएगा, एक पीरियड आएगा कि आपके अंदर एक you know, uh, new एक, uh, स्पार्क आएगा, आपके अंदर लाइफ को देखने का जो एक पर्सपेक्टिव है वो भी you know, uh, और ज़्यादा अच्छा बनेगा। आप वाइडर एक, अ, विजन के साथ अपनी लाइफ को देखेंगे, ठीक है। आपके अंदर, अ, एक यूनिकनेस है जिसको आपको you know पहचानना है, ठीक है। You are unique, you are perfect, you are special, ठीक है। तो आपकी लाइफ में आपको ये चीज़ों को देखने का जो नज़रिया है वो पूरा you know बदल जाने वाला है, ठीक है। लेकिन आपको उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा। अवेकनिंग जब होगी आपको उसके लिए आपके थॉट्स को बदलना होगा। यहाँ पे देखिए ये भी दिखा रहा है five of earth, five of earth, यहाँ पे ये भी दिखा रहा है कि जो भी नेगेटिव थॉट्स है ना वो रियलिटी में मैनिफेस्ट हो रहे हैं, रियल चैलेंजेस बन रहे हैं क्योंकि आप नेगेटिव कर रहे हो, you know feel कर रहे हो, ठीक है। और जो भी वो फियर है ना, यहाँ पे मनी के अराउंड भी आपको बहुत ज़्यादा फियर है। जितने भी लोग हैं जो मनी के रिलेटेड इस वक्त बहुत ज़्यादा परेशान है ना, तो आपके फियर्स ही you know आपको पैसों के लिए वो जो भी प्रॉब्लम चल रही है ना आपके फियर के कारण हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली आपको बता रहा है कि reach out to others for assistance, poor timing for becoming self employed. तो, अ, डोंट वरी, बट, अ, फ़िलहाल ये चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही है कि आपके नेगेटिव थॉट्स के कारण आपको मनी के रिलेटेड प्रॉब्लम हो रही है, प्लस आपका इस वक्त सेल्फ एम्प्लॉयड बनने के लिए थोड़ा you know different मतलब डिफ़िकल्ट, अ, टाइम चल रहा है, बट डोंट वरी, आप किसी से भी उसके लिए गाइडेंस ले सकते हैं। अब यहाँ पे जो फोर्थ कार्ड है वो है फोर ऑफ एयर, और यहाँ पे आपको क्लियरली बता रहा है ये कार्ड कि आपको मेडिटेशन करना है, आपको इस वक्त एक ब्रेक की ज़रूरत है, आपको रेस्ट की ज़रूरत है यहाँ पे। तो you know just allow yourself for more time before making a decision. आपकी लाइफ के रिलेटेड जो भी डिसीजंस आपको लेने हैं ना, उसके लिए आपको खुद को टाइम देना होगा, ठीक है। और आपको you know get more sleep. देखिए सारे कार्ड एक दूसरे से भी बहुत ज़्यादा रेजोनेट कर रहे हैं। आप ऑलरेडी एक स्लीपलेस नाइट्स में you know सफ़र कर रहे हो, आप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे हो, वरीज कर रहे हो, यहाँ पे नेगेटिव थॉट्स भी मैनिफेस्ट हो रहे हैं। आपकी लाइफ के चैलेंजेस आपके थॉट्स के कारण ही क्रिएट हुए हैं, ठीक है। ये दोनों कार्ड ये शो कर रहे हैं और यहाँ पे जो कार्ड आया है वो यही कह रहा है कि आपको you know थोड़ा एक ब्रेक लेना है, कोई भी बड़ा डिसीजन लेने से पहले आपको सोचना है। आपको एक छोटा सा वेकेशन भी मिल रहा हो तो आप प्लीज़ उसको you know vacation को एंजॉय करो, ठीक है। मेडिटेशन करो और you know एक अच्छी नींद करो, ये बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ आपको करनी होगी और वो होगी जिसके कारण आपकी लाइफ में अवेकनिंग आएगी, ठीक है। जो ये कार्ड दिखा रहा है क्वीन ऑफ अर्थ, यहाँ पे दिखा रहा है कि आप है ना, आप सारी चीज़ों को मैनिफेस्ट करने के लिए, ब्यूटीफुल बनाने के लिए कैपेबल हो। आप चाहो ना तो अपनी रिलेशनशिप्स को और अपनी लाइफ को ब्यूटीफुल बना सकते हो। So just you know have some patience and थोड़ा एक्शन लीजिए, ठीक है। क्योंकि आपके अंदर वो आर्ट है कि आप अपनी लाइफ में वो प्यार, वो ब्यूटी, वो हार्मनी को क्रिएट कर सको, ठीक है। सो ये चीज़ आप करेंगे, थोड़ा प्रैक्टिकल भी रहना हर चीज़ के लिए, ठीक है, वो बिल्कुल आपकी लाइफ में आपको हेल्प करेगी। जो लास्ट कार्ड यहाँ पे है फोर ऑफ अर्थ, देखिए आपको यहाँ पे you know practical approach रखना है। आपके जो बिजनेसेस हैं, यहाँ पे फाइनेंसेस की अगर बात करें, बिजनेस की बात करें ना, तो आपको एक स्मार्ट डिसीजन लेने में कुछ ना कुछ गाइडेंस मिलेगा आपको, कहीं ना कहीं आप बिजनेस में you know successful बन पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्लियरली बता रहा है managing your resources wisely, extremes in how you give और receive money, time और emotions, smart business decisions, seeing things as black और वाइट, बीइंग चैरिटेबल। आपको क्लियर रहना है, स्पेसिफिक रहना है। बिजनेस के रिलेटेड कोई भी डिसीजन ले रहे हो आप, जो भी आपके इंट्यूशंस आपको बता रहे हैं, जस्ट फॉलो that, because आपको सक्सेस मिलेगी उसमें, ठीक है। एंड uh, आपको अपने टाइम, अपने पैसों को एंड अपने इमोशंस को बैलेंस करना है, ठीक है, बहुत ज़रूरी है। तो इवन रिलेशनशिप में अगर किसी भी तरह की प्रॉब्लम चल रही है, then आपके नेगेटिव थॉट्स ही उस प्रॉब्लम्स को क्रिएट कर रहे हैं। फाइनेंसेस में आपको you know थोड़ा पेशेंस से डिसीजंस लेने हैं, प्लस आपको अपने थॉट्स को ऊपर पूरा ध्यान देना है यहाँ पे, ठीक है। किसी भी चीज़ के लिए इतना वरी और इतनी फियर, इतना सब कुछ नहीं करना है, क्योंकि वही चीज़ मैनिफेस्ट हो रही है। ये था हमारा bottom card two of air. तो यहाँ पे आपको you know वापस वही चीज़ बता रहा है कि आप सिचुएशन को ऑन ओवर एनालाइज कर रहे हो गाइस, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है पता है, follow your heart rather than trying to make others happy, pretending there is no problem. <laughs> देखिए आप है ना दूसरों को सेटिस्फाई करने के लिए ना खुद को बहुत ज़्यादा you know ignore कर रहे हो, तो खुद को आप you know value करो, खुद के दिल की सुनो, ठीक है। एंड आपको इस वक्त अगर डिसीजन लेने में प्रॉब्लम हो रही है ना, जन just you know take a time, take a time for yourself, और उसके बाद आप कोई डिसीजन लीजिए, कोई भी एरिया हो आपकी लाइफ का, ठीक है। और कोई भी सिचुएशन इस वक्त है उसमें आपको ओवर एनालाइजिंग नहीं करनी है, ठीक है। आपको सिंपली you know surrender करना है, आपको Universe के ऊपर पुट कर देना है, एंड सिर्फ इतनी चीज़ों के ऊपर आप ध्यान दीजिए, ठीक है।
तो आपकी लाइफ में अवेकनिंग आने वाली है बहुत जल्दी। फ़िलहाल आप ऐसी चीज़ों में सफ़र कर रहे हो, नेगेटिव सिचुएशंस मैनिफेस्ट हो रही है, चैलेंजेस उसकी वजह से ही आ रहे हैं, तो फियर्स एंड वरीज को ओवरकम करना है आपको, ठीक है। उसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हो, जो कार्ड यहाँ पे आया है, ऑल राइट। एंड आपको you know इतना समझना है कि आपके अंदर वो कैपेसिटी है कि आप अपनी लाइफ को चेंज कर सको, ट्रांसफॉर्म कर सको, ठीक है। एंड आपको अपनी सिचुएशंस को ओवर एनालाइज नहीं करना है, बल्कि you know situation मतलब सोल्यूशन के ऊपर आपको फोकस करना है। All will be fine, all will be you know amazing, but इस चीज़ों को आपको समझना होगा, ठीक है। तो राइट नाउ प्रॉब्लम है आपके लाइफ में, ऑफ कोर्स है, बट वो कहीं ना कहीं आपने खुद क्रिएट की, आपके थॉट ने क्रिएट की है, ठीक है। तो जितने भी लोग हैं, अगर आप you know एम्प्लॉयमेंट के लिए इस वक्त अपने डिज़ायर्स को मैनिफेस्ट कर रहे हो, एम्प्लॉयमेंट चाहिए आपको, बिजनेस कर रहे हो, तो आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी, लेकिन थोड़ी चीज़ों को आपको समझना है, ध्यान रखना है, ठीक है। सो मेडिटेशन करना स्टार्ट कर दीजिए आप, ठीक है, all will be fine. And love life में भी आपको यही चीज़ सेम करनी है, आपको नेगेटिव थॉट्स को ओवरकम करना है, डर को ओवरकम करना है, फियर को ओवरकम करना है, ठीक है। And you know just love yourself, gratitude practice कर सकते हो, मेडिटेशन खास करना है सबको, ठीक है। बिल्कुल सब कुछ अच्छा हो जाएगा। टेम्प्रेरी चीज़ों को आपको you know समझना है और बस उसके ऊपर एक्ट करना है, ठीक है। सो बस यही थी आज की ये रीडिंग। आई होप आपको ये रीडिंग भी अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। सो तब तक के लिए stay happy, stay blessed and good vibes to all.